नमस्कार। कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक के प्रश्न नंबर दो का प्रथम भाग हम करने जा रहे हैं। देखिए, प्रश्न है, निम्नलिखित प्रत्येक में कितने विकर्ण हैं? बच्चों, आशा करता हूं कि आपको विकर्ण का मतलब अच्छे से समझ होगा। देखिए, यदि हमारे पास यह एक आकृति है तो यह होता है इसके बीच का विकर्ण, और इसी प्रकार से यह भी होता है इसका विकर्ण। तो हम आइए सबसे पहले देखते हैं, हमारे पास जो प्रथम भाग है इसका वह है प्रत्येक भाग में कितने विकर्ण है। पहला है एक उत्तल चतुर्भुज। तो देखिए, एक उत्तल, उत्तल का मतलब क्या हुआ कि एक भुजा इधर है तो बाकी चतुर्भुज इसके इसी तरफ होगा, दूसरी तरफ नहीं होगा। ठीक है, तो हमने एक ये इस प्रकार से चतुर्भुज बनाया है। इसके विकर्ण गिन लेते हैं हम। तो विकर्ण के लिए मैं एक और कलर यूज करता हूं। देखिए, इसका विकर्ण एक होगा ये, और दूसरा होगा ये। ठीक है बच्चों, तो एक उत्तल चतुर्भुज के एक और दो, और इसका कोई विकर्ण नहीं है। तो इसके कितने विकर्ण हो गए एक उत्तल चतुर्भुज के? दो विकर्ण। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार से अगला हमारे पास है एक सम षटभुज। तो आइए ढूंढते हैं कि एक सम षटभुज में कितने विकर्ण होंगे। सम षटभुज, इसका मतलब समझिए, षटभुज मतलब छह भुजाओं वाला, सम मतलब बराबर, यानी सभी भुजाएं आपस में बराबर होनी चाहिए। हम कोशिश करेंगे सारी भुजाएं बराबर बनाने की। यह एक सम षटभुज है, इसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर हम मान लेते हैं। ठीक है, तो इसमें हमने अब विकर्ण ढूंढने हैं बच्चों के कितने विकर्ण हैं। देखिए, सबसे पहले मैं इस बिंदु से शुरू करता हूं। जितने विकर्ण इस बिंदु से शुरू होकर बन सकते हैं उतने बनाते। देखिए, एक, दो, सॉरी ये लाइंस थोड़ी टेढ़ी बन रही हैं, तीन। ठीक है, एक दो तीन, तीनों इस बिंदु से चल गए, तीन विकर्ण हो गए। ये विकर्ण नहीं है, ये तो भुजा है। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, किसी और रंग से इस बिंदु से शुरू करते हैं। यह तो भुजा है, चार, पांच और छह, चार पांच छह। आइए अब कोई और रंग लेते हैं और उससे और विकर्ण देखते हैं। देखिए, पहले इस बिंदु से बनाए थे, फिर इस बिंदु से बनाए थे, अब इस बिंदु से देखते हैं। एक विकर्ण होगा ये, तो सात, एक विकर्ण होगा ये, आठ, एक विकर्ण होगा इधर, ये ऑलरेडी देखो ये नीले रंग से बन चुका है, तो आठ अभी तक बने हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं इस बिंदु पर, ठीक है। सबसे पहले देखिए यहाँ से ये तो भुजा है, ये जाएगा नौ, ये बन चुका है, ये भी बन चुका है। अब आ जाते हैं अगले बिंदु पे, एक विकर्ण ये बन चुका है, एक विकर्ण ये बन चुका है, एक विकर्ण ये बन चुका है। इस बिंदु पे आ जाओ, एक विकर्ण ये बन चुका है, एक विकर्ण ये बन चुका है, एक विकर्ण ये बन चुका है। इस बिंदु से हमने शुरू किया था। तो आइए अब हम विकर्ण एक बार गिन लेते हैं। नीले रंग के एक दो तीन, लाल रंग से चार पाँच छः, हरे रंग से सात आठ और नौ। तो इसका मतलब सम षटभुज के कितने विकर्ण आए हैं हमारे पास? नौ विकर्ण आए हैं। ठीक है बच्चों, यदि कुछ ना समझ आया तो आप इस वीडियो को दोबारा भी बनाकर देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, एक सम षटभुज के नौ विकर्ण बने हैं। इसी प्रकार से है एक त्रिभुज। तो आइए हम एक त्रिभुज बनाते हैं। तो देखिए यह तो भुजा है, यह भी भुजा है, तो और तो कोई है ही नहीं शीर्ष जिसको जोड़ें। इस शीर्ष से यह भी जुड़ा, यह भी जुड़ा, और कोई शीर्ष नहीं है। इस शीर्ष से यह भी जुड़ा, यह भी जुड़ा, ये की भुजाएं हैं, कोई विकर्ण नहीं है। इसका मतलब एक त्रिभुज के कितने विकर्ण हैं? त्रिभुज का कोई विकर्ण नहीं है, नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो यह हमारा प्रश्न था। हमने प्रत्येक के विकर्णों की संख्या बतानी थी, तो हमने यह बता दी है। आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छे से समझ आया होगा। यदि आपको ये वीडियोस हमारी मेहनत देखे कितने सारे रंग रंग अलग अलग रंग लेकर हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं, यदि हम आप, आपको हमारा यह प्रयास समझ आता है, अच्छा लगता है, तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।